डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम class 10th के लिए सब्जेक्ट मैथमेटिक्स को पढ़ना। अभी मैथमेटिक्स में हम लोग चैप्टर नंबर 12 पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। तो इस वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल में हम लोगों ने एक्सरसाइज 12.1 को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज 12.2। लेकिन इस एक्सरसाइज के लिए सबसे पहले हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, समझेंगे कि क्या होता है कुछ फार्मूला, या 12.2 में जो भी क्वेश्चंस आएँगे उस क्वेश्चंस के लिए क्या-क्या फार्मूला हम लोगों के लिए ज़रूरी है। तो एक्सरसाइज 12.2 के लिए सबसे पहले थ्योरी में हम लोग कुछ फार्मूला सीखेंगे और वो फार्मूला क्या है, उसको कैसे यूज करना है, वो हम इस थ्योरी में बताने वाले हैं। तो चलिए एक्सरसाइज 12.2 का थ्योरी पढ़ते हैं। एक्सरसाइज का क्वेश्चन अभी नहीं हम लोग करेंगे। तो सबसे पहले टॉपिक्स बनाएँगे। त्रिज्यखंड। त्रिज्यखंड किसको कहते हैं? तो याद रखिएगा कि त्रिज्यखंड का मतलब क्या है, और त्रिज्यखंड को ही हम लोग दो कैटेगरीज में बांटते हैं। एक का नाम होता है लघु त्रिज्यखंड और एक का नाम होता है दीर्घ त्रिज्यखंड। दीर्घ त्रिज्यखंड यानी कि त्रिज्यखंड को दो भाग में बांटते हैं, एक का नाम है लघु त्रिज्यखंड और दूसरा का नाम है दीर्घ त्रिज्यखंड। जरा त्रिज्यखंड का बात कर रहे हैं तो त्रिज्यखंड हो चाहे वृत्तखंड हो, एक वृत्त का ही भाग होता है। सबसे पहले हम लोग एक वृत्त बना लेते हैं, प्रकाल की सहायता से बना लीजिएगा। हम लोग जानते हैं कि कोई भी वृत्त में एक केंद्र होता है, इसका भी केंद्र ओ है, और इस ओ केंद्र वाले वृत्त से जब दो त्रिज्याएँ खींची जाती है, एक त्रिज्या ये खींची जाएँगी और एक त्रिज्या ये खींची जाएँगी। जो दो त्रिज्याएँ खींची जाएँगी तो दो एरिया हमको मिला, एक इधर वाला एरिया जिसको हम अभी कलर कर रहे हैं, ठीक है, तो दो तरह का एरिया मिला। यानी कि कभी भी दो अगर त्रिज्याएँ खींचेंगे केंद्र से तो एक छोटा पार्ट मिलेगा। इस छोटे वाला भाग को हम लोग कहते हैं लघु त्रिज्यखंड।
लघु त्रिज्यखंड। और ये बाहर यानी कि खाली वाला भाग को कहते हैं दीर्घ। दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, ये त्रिज्यखंड बड़ा है, ठीक है। नाम दे दें तो ओ है, इसका नाम रख दीजिए पी, इसका नाम रख दीजिए ए, इसका नाम रख दीजिए बी और इसका नाम रख दीजिए क्यू। तो हम यहाँ बोलेंगे कि A O B Q A, A O B Q A, इसको हम लोग कहेंगे लघु त्रिज्यखंड, लघु त्रिज्यखंड। और इसके बाद बाकी बाहर वाला है उसको कहते हैं दीर्घ त्रिज्यखंड। दीर्घ त्रिज्यखंड किसको कहेंगे? तो O A P B O, O A P B O, इसको हम लोग कहते हैं दीर्घ त्रिज्यखंड, ठीक है। तो ये बातें याद रखिएगा कि त्रिज्यखंड का मतलब क्या होता है, वृत्त के केंद्र से दो त्रिज्याएं जब वृत्त पर खींची जाती है तब दो भाग में बढ़ जाता है। छोटे वाले भाग को लघु त्रिज्यखंड कहते हैं और बड़े वाले भाग को दीर्घ त्रिज्यखंड कहते हैं। एक, एक बात मानना पड़ेगा आपको कि जो दो त्रिज्याएं अगर केंद्र पर बनाएंगी तो कुछ ना कुछ कोण भी बनाएंगी, इसी को मान लिया गया थीटा, ठीक है। यानी कि त्रिज्यखंड जब बनेगा तो दो त्रिज्या के बीच में कुछ ना कुछ कोण बनेगा, इसी कोण को कहते हैं हम लोग थीटा। यानी कि यदि त्रिज्यखंड त्रिज्या का त्रिज्याओं के बीच का कोण, त्रिज्याओं के बीच का कोण कितना माने हम लोग हैं, थीटा है। कितना? थीटा। ये वाला त्रिज्या के बीच का कोण थीटा है दोस्त। तब हमसे सवाल अक्सर पूछा जाता है कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल याद रखिएगा थीटा बट्टा 360 degree into pi R square होता है। थीटा का मतलब जितना कोण दिया रहेगा, 360 तो फिक्स है, गुना में पाई का वैल्यू, तो पाई का वैल्यू हमको तो पता है बाईस बटा सात रखना है। जहां बोलेगा कि 3.14 रखना है सिर्फ वही रखेंगे 3.14 और बाकी जगह बाईस बटा सात रखना है। आर का स्क्वायर, तो आर का मतलब कौन चीज, ये त्रिज्या, जितना त्रिज्या दिया रहेगा वृत्त का उतना ही हम लोग यहाँ से आर का स्क्वायर पुट कर लेंगे। तो ये बहुत बढ़िया फार्मूला कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना होता है भाई, थीटा बट्टा 360 degree into pi R square. अब एक और इससे सवाल आता है कि त्रिज्यखंड का त्रिज्यखंड का चाप का लंबाई निकालिए, चाप की लंबाई। चाप की लंबाई का मतलब क्या हुआ कि त्रिज्यखंड तो यही ना बन रहा है। हमेशा एक और चीज बात याद रख लीजिए कि जब कभी भी सवाल में बोला गया कि त्रिज्यखंड है तो त्रिज्यखंड का मतलब समझना है लघु त्रिज्यखंड। वृत्तखंड लिखा हुआ रहेगा तो आपको समझना है लघु वृत्तखंड। यानी कि जब तक कि ये नहीं बोले कि दीर्घ वृत्तखंड निकालना है तब तक आपको नहीं समझना है। यानी कि अगर दीर्घ वृत्तखंड निकालना रहेगा क्वेश्चन में तो वहाँ साफ-साफ लिखा रहेगा दीर्घ वृत्तखंड, और अगर खाली बोलेगा कि त्रिज्यखंड का निकालिए तो इसमें आपको लघु समझना है, वृत्तखंड बनाना है। तो अभी हम समझने वाले हैं। खैर त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई को कहते हैं ए क्यू बी का चाप। ये चाप को दिखाता है कि ए से लेकर क्यू होते हुए बी तक की दूरी। इसका दूरी निकालने के लिए फार्मूला है थीटा बट्टा 360 डिग्री इंटू में टू पाई आर. याद रखिएगा इसको कहते हैं चाप की लंबाई, त्रिज्यखंड का चाप का लंबाई। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला कि त्रिज्यखंड की चाप की लंबाई का फार्मूला क्या है। तो सबसे पहले त्रिज्यखंड तो समझ गया, उसके चाप का लंबाई ये वाला होता है ए क्यू बी। ये जो मुड़ा हुआ लाइन हुआ ना, यही है त्रिज्यखंड का चाप का लंबाई। अगर हमसे पूछता कि दीर्घ त्रिज्यखंड का चाप, तो ये वाला पूरा हो जाता, यहाँ से लेकर पी से होते हुए बी तक, ये वाला नहीं होता। तो चाप का लंबाई का मतलब किनारे किनारे वाला। अगर त्रिज्यखंड बोलेगा तो हमेशा त्रिज्यखंड बोलेगा तो क्या समझना है, लघु त्रिज्यखंड। अगर सवाल में वृत्तखंड बोला तो समझना है आपको लघु वृत्तखंड। अगर दीर्घ दीर्घ का अगर निकालने के लिए बोलेगा तो दीर्घ लिखना बहुत जरूरी है, दीर्घ लिखा हुआ रहेगा सवाल में तभी आपको दीर्घ समझना है। अथवा अगर सिर्फ सवाल में त्रिज्यखंड लिखा रहे, सिर्फ सवाल में वृत्तखंड लिखा रहे तो आपको उसको लघु समझना है कि लघु त्रिज्यखंड का निकालना है या लघु वृत्तखंड का निकालना है। तो ये डाउट्स क्लियर हो गया आपको। खैर ये दोनों फार्मूला याद रखिएगा, ये त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला है, ये त्रिज्यखंड का चाप का लंबाई है, ठीक है। आगे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट में करके लिख लेंगे कि अगर त्रिज्यखंड सवाल में बोल रहा है तो इसका मतलब आपको हमेशा लघु के बारे में सोचना है, लघु त्रिज्यखंड। अगर आपको वृत्तखंड के बारे में बोला, सवाल में सवाल में सिर्फ लिखा है वृत्तखंड, तो इस वृत्तखंड का मतलब समझना है लघु वृत्तखंड।
ठीक है, अगर सवाल में सिर्फ त्रिज्यखंड बोल रहा है तो आपको लघु त्रिज्यखंड समझना है। सवाल में सिर्फ वृत्तखंड बोला है, आपको लघु वृत्त वृत्तखंड समझना है, कभी भी दीर्घ नहीं। यानी कि अगर दीर्घ का निकालना होगा तो सवाल में दीर्घ लिखना जरूरी होगा, सवाल में दीर्घ लिखा हुआ रहेगा तभी दीर्घ निकालना है, अथवा सवाल में त्रिज्यखंड लिखा रहेगा तो इसको मतलब समझना है लघु, और वृत्तखंड का मतलब समझना है लघु वृत्तखंड। तो अभी हम लोग त्रिज्यखंड के बारे में चल रहे थे, चलिए आइए अब पढ़ते हैं हम लोग वृत्तखंड के बारे में। वृत्तखंड, अब ये वृत्तखंड क्या है, ठीक है, त्रिज्यखंड समझ गए। अब ये हम लोग वृत्तखंड पे आते हैं। तो वृत्तखंड का मतलब सेम है दोस्तों कि एक सर्किल होना चाहिए, एक वृत्त होना चाहिए जिसका केंद्र क्या है, ओ है। अब एक लाइन हमको, एक सीधी लाइन इस वृत्त से पास करेंगे, केंद्र से पास नहीं होना चाहिए, इसका ख्याल रखिएगा। एक ऐसा लाइन जो केंद्र से पास नहीं करे, जैसे कि ये ये केंद्र से तो पास नहीं कर रहा है। जब ये एक लाइन खींचेंगे तो वृत्त जो है दो भाग में मेरा बट गया। एक वो भाग जिसको हम लोग कलर कर रहे हैं, एक ये वाला भाग जिसको हम लोग कलर कर दिए, तो इसको हम लोग कहेंगे दोस्त लघु वृत्तखंड, और इसको हम लोग बोलेंगे दीर्घ वृत्तखंड। ठीक है, तो याद रखिएगा कोई भी वृत्त में अगर एक ऐसा लाइन ड्रॉ किया जाता है जो केंद्र से नहीं गुजरना चाहिए, यानी कि बीचों बीच आप गुजारेंगे तो फिर दिक्कत है, वो वृत्तखंड नहीं बनेगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर हम लोगों को वृत्तखंड में क्या बात समझ में आया भाई, कि वृत्तखंड उसको कहते हैं जिसमें किसी भी वृत्त के वृत्त से एक लाइन गुजरे, एक रेखा गुजरे, तब उस वृत्त को दो भागों में बांट देता है। अगर जो छोटा भाग रहेगा उसको हम लोग कह देते हैं लघु वृत्तखंड, और जो ऊपर यानी कि इसका नाम दे दें तो इसका नाम दे दी तो ए बी सी और इसका नाम दे दीजिए डी। तो हम इसका नाम से पता करेंगे तो ए बी सी को बोलेंगे ए बी सी ए। देखिए कैसे, तो ए बी सी ए इसको हम लोग कहेंगे लघु वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड। और दीर्घ का नाम कैसे लिखेंगे, ए डी सी ए, ए डी सी ए को हम लोग कहेंगे दीर्घ वृत्तखंड, यानी कि बड़ा वृत्तखंड। तो वृत्तखंड का मतलब समझ में आया? वृत्तखंड में कुछ नहीं करना होता है, एक वृत्त से होता हुआ एक लाइन को गुजारा जाता है। कहने का मतलब एक शर्त यही है कि वह लाइन को केंद्र से पास नहीं करना चाहिए, और जब केंद्र से पास नहीं करेंगे तो एक ऑटोमेटिक बड़ा वृत्तखंड बनेगा, एक छोटा वृत्तखंड बनेगा। जिधर छोटा भाग बनेगा उसको लघु वृत्तखंड बोल दीजिएगा, और जिधर बड़ा भाग बनेगा उधर दीर्घ वृत्तखंड कह दीजिएगा। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कुछ सीखे कि क्या होता है वृत्तखंड और क्या होता है त्रिज्यखंड। तो कुल मिलाकर 12.2 में इतना ही थ्योरी था, इतना ही फार्मूला था दो ठो। याद रखिएगा यहाँ पे थीटा जो है कोण दिया है त्रिज्या के बीच, और त्रिज्यखंड में हमेशा केंद्र से दो त्रिज्या खींचा जाता है, और जो दो त्रिज्या खींचा जाता है तो छोटे वाला भाग को लघु त्रिज्यखंड और बड़ा वाला भाग को दीर्घ त्रिज्यखंड। तो इतना के आगे चलिए अब हम एक्सरसाइज 12.2 के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Exercise 12.2 NCERT book class 10th का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन पहले आपको हम दिखाते हैं क्या बोला जा रहा है। ये रहा क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन? 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 60 डिग्री है। तो फिगर कैसा बनेगा? एक फिगर बनाना है पहला क्वेश्चन में, ठीक है। एक केंद्र है और क्या बोल रहा है कि इसका त्रिज्या कितना सेंटीमीटर है? 6 सेंटीमीटर। तो वृत्त का क्या निकालना है? क्षेत्रखंड का, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो यहाँ पे निकालना है वृत्त का त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। ये हमको क्या करना है? वाट निकालना है। तो आप समझ लो यहाँ त्रिज्यखंड बोला है, इसका मतलब लघु का बात किया जा रहा है। तो त्रिज्यखंड कैसा बनता है? त्रिज्यखंड का तो फिगर ऐसा बनता है, लेकिन यहाँ केंद्र से लेकर इसको त्रिज्या कहते हैं जिसका वैल्यू 6 सेंटीमीटर दिया है और इसके बीच का कोण दिया है कि क्षेत्र जिसका कोण जो है 60 डिग्री है, ठीक है। तो कोण 60 डिग्री है, इसका मतलब एंगल 60 डिग्री यहाँ पे हमको दिया है, ठीक है। तो जब 60 डिग्री यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ है एंगल, तो इसका मतलब ये पता चल गया कि कोण 60 डिग्री है, त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है। तब हमको बोल रहा है कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए, ठीक है। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है तो कौन से त्रिज्यखंड, लघु का दीर्घ? तो हम अभी अभी बताएं कि सिर्फ त्रिज्यखंड लिखा रहेगा तो आप समझिएगा लघु के बारे में बोला जा रहा है, यानी कि इसका हमको निकालना है।
ठीक है, तो यहाँ हमको क्या क्या दिया है भाई, थीटा का मान दिया है साठ डिग्री और पाई का तो मान हमेशा इसमें कुछ नहीं ना बोला, पाई का मान जहाँ तीन दशमलव एक चार सवाल में बोलेगा वहीं यूज किया जाता है, अगर नहीं दिया है तो पाई का वैल्यू हमेशा बाईस बटा सात यूज करेंगे। और आर का मान दिया है छः सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिखिएगा त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बट्टा तीन सौ साठ degree into pi R square. तो थीटा कितना है साठ, बटा में रख देना है तीन सौ साठ, पाई का मान रख देना है बाईस बटा सात और आर का स्क्वायर करना है, आर का स्क्वायर का मतलब छः का स्क्वायर, और जितना आएगा उतना आंसर देख लीजिएगा। तो कुल मिलाकर इसका आंसर खुद से लाइए, लाने का प्रयास कीजिएगा, सबका मान यहाँ पे लिख दिए हैं। और दोस्तों अगर दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन अगर आपसे बन पाता है तो इसको बनाने का प्रयास कीजिएगा, अगर नहीं बनता है फिर हम अगले क्लास में इसका सॉल्यूशन देंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।